ये दोफ्तों TVS Motor का Wednesday यानि की कल का चार्ट है और कल के चार्ट में यहाँ पर एक पैटन बन रहा था मैं आपको बना के दिखाता हूँ ये देखिए ये जो ट्राइंगल है ये है सिमेट्रिकल ट्राइंगल पैटन ये एक बहुत ही डिलाइबल पैटन होता है और इसका ब्रेकाट किसी भी सैड आ सकता है यानि की upside भी आ सकता है और downside भी आ सकता है मैं आपको जोम इन करके दिखाता हूँ देखते हैं इसका breakout कहा आया है और देखिए यहाँ पर इसका चोटी candle पर downside का breakout आया है एरिया के आपको length measure करनी है और ठीक इतनी length का आपको target लगाना है यहाँ पर मैंने target लगा लिया है और देखते हैं आगे क्या हुआ था और देखे दोस्तों यहाँ पर target अच्छी हुआ था TVS motor के अंदर तो दोस्तों ऐसी और learning के लिए आप हमें टेलिग्राम पर follow करें जिसका link आपको comment box के हम मिल जाएगा